उत्री इसराइल लगातर हिजगुला के हमलों से देहल रहा है एक बार फिर लेबनान से खतरनाफ रोकेटों ने इसराइली बेस को दमाखों से हिला डाला इसराइली रमक डैविट एयर बेस पर हिजगुला ने भारी रोकेटों से हवाई हमलों की बोच्छार की लडाकों ने हाइफा शेर के पूर्व में इसराइली वायू सेना बेस पर दरजनों फदी वन और फदी टू लंबी दूरी के रोकेट अटरली गोले दागे ये पहली बार है जब हिजगुला ने इन रोकेटों का हिजगुला के खिलाफ इस्तिमाल किया है नासरिया जिले में बना बेस काई इसराइली वायू सेना स्कौारडन और F-16 लडाकों जेट का ठिकाना है जहां से लेबनान पर हमलोकन जाम दिया जाता है समू ने अपने दावे की पुष्टी करते वे वीडियो भी शेर किया है जिसमें देखा जा सकता है कि लडाकों ने डेड़ महीने पहले ही इस इलाके की रेकी की थी अपने एड़वांस ड्रोन की मदद से लडाकों ने इलाके का वीडियो बना कर विमानों की 23 उनिश्चित की थी हिजबुला का हूप और ड्रोन पहले भी रमत डेविट एरबेस के उपर से उडान भर चुका था जहां इसने बेस के बारे में मैत्रपुन जानकारी रिकोर्ट की थी बताया जाता है कि रमत डेविट एरबेस जिसको एजर वीच मैन बेस भी कहा जाता है इसराइली बल इसका इस्तिमाल लेबनान और इसीरिया की और से हवाई अभियानों के लिए करते हैं ये उतरी लाके में एक मात्र इस्राइली वायू सैना का एरबेस भी है इस बेस में 109 स्कुराइडन F-16D बराक लड़ाकु जेट को अपरेट करती है तो वहीं 105 स्कुराइडन F-16D बराक लड़ाकु जेट को और 101 स्कुराइडन F-16C बराक लड़ाकु जेट को अपरेट कर इस बेस पर 160 स्क्वार्डन और 157 स्क्वार्डन भी तैनाथ है जो UAV का इस्तिमाल करती है इसके अलावा इस बेस में 4 स्क्वार्डन भी है जिने शेत्री साहेता, रखरखाव और परिचालन परबंदन का काम सोपा गया है अलमयादिन की रिपोर्ट के मताबिक एर बेस पर दागे गए रोकेट हिजबुला के अंडरग्राउंड इमार्ट ठिकानों से लौँच हुए थे इन लंबी दूरी के आटरली रोकेट को पहली बार इस्तिमाल में लाया गया है इन्हें इस्राइली लक्षियों पर सबसे गहरे रोकेट हमलों में से एक बताया जा रहा है फदी 1 220 mm केलिबर का रोकेट है जिसे मल्टिपल रोकेट लौँचर से लौँच किया जाता है ये इमाद 4 वीडियो में देखे गए रोकेटों में से एक है इसकी अधिक्तम सीमा भी 80 km है वहीं फदी 2 302 mm केलिबर का रोकेट है जिसे MLR से लौँच किया जाता है और ये इमाद 4 वीडियो में देखे गए रोकेटों में से एक है इस प्रोजेक्टाइल की अधिक्टन सीमा 105 किलोमेटर है हिजबुल्ला इने पिछले मईने दावा किया था कि उसके इमाद फोर बेस उन दरजनो ठिकानों में से एक हैं जिसका दुश्मन के किसी भी हमले पर कोई असर नहीं पड़ेगा दावा है कि हिजबुल्ला लड़ाकों की ओर से इतने जोरदर हमले हुए कि बड़े पेमाने पर साइरन बज गए इसराइली सैना ने बताया कि ये हमला उस लक्षे पर किया गया था जिसे हिजबुल्ला ने दो महीने पहले अपने एक वीडियो में दिखाया था इसराइली मीडिया की माने तो अफुला शहर समेट 74 इसराइली बस्तियों में अलर्ट साइरन बजे इसराइली सैने कमान ने बताया कि हिजबुल्ला ने शुरुआती हमले में रमत डैविट एर बेस पर लंबी दूरी के रॉकेट आटरली गोले दागे जिन में 175 किलोग्राम वजन का विस्फोटक वॉरहेड भी था पिछले कुछ दिनों में इसराइली जुदक विमानों ने लेबनान के इलाकों में परती दिन लगबग 50 हमले किये हैं इसराइली मीडिया ने बताया कि 15 में से केवल 8 रोकेटों को हवाई सुरक्षा द्वारा रोका गया ये पहली बार है जब हिजबुला ने इसराइली लाकों में इस शमता के रोकेट दागे हैं इस्राइली मीडिया ने संकेत दिया कि हाइफा के पास और कबजे वाले अल जलील में अन्ने शेत्रों को लगबग सो रोकेटों से निशाना बनाया गया था कर दिये श्राइली ने संह 하고 में हजे पास खनी सरे करेकर के भीसों जाले नहatif कर दिया कर दियाका का कर दो कर दो को दूगे